By using the property of determinant show that तो अब हमारे पास में जो एल एच एस है वो क्या है? L H S equals to है मेरे पास वन एक्स एक्स स्क्वायर और फिर है एक्स स्क्वायर वन और एक्स फिर है मेरे पास में एक्स एक्स स्क्वायर और वन। अब मुझे पता है कि अगर मैं क्या करूँ, मैं इस एलिमेंट को और इस एलिमेंट को अगर मुझे ज़ीरो बनाना है तो मैं सी थ्री में क्या करूँगी मैं? मैं सी थ्री में करूँगी C three minus x square C one और सी टू में मैं क्या करूँगी? सी टू में मैं करूँगी C two minus x C one. अब मैंने अगर ये ऑपरेशन लगाया तो मेरे पास में क्या डिटर्मिनेंट बनेगा? यहाँ पे फ़र्स्ट कॉलम जो है मेरा, वो तो एज इट इज़ रह जाएगा, ये हो जाएगा वन एक्स स्क्वायर और एक्स। अब जो मेरे पास में ये वाला सेकंड वाला जो कॉलम है, यहाँ पे मेरे पास क्या हो जाएगा? यहाँ पे मेरे पास हो जाएगा C two minus x C one मतलब एक्स माइनस एक्स ज़ीरो और यहाँ पे क्या हो जाएगा? वन माइनस एक्स क्यूब हो जाएगा ये, और यहाँ पे भी ये ज़ीरो हो जाएगा। फिर उसके बाद में, फिर उसके बाद में अब हमें सी थ्री में क्या करना है? सी थ्री में यहाँ पे मेरे पास ज़ीरो हो जाएगा। फिर ये x माइनस मेरा x x square into x square तो ये हो जाएगा x माइनस एक्स की पावर फोर और ये क्या हो जाएगा? वन माइनस एक्स क्यूब हो जाएगा यहाँ पे। अब मुझे क्या दिख रहा है? मुझे दिख रहा है कि मेरे पास में ये दो एलिमेंट तो क्या है? ज़ीरो हो जाएँगे। ये वाला दो, ये वाला और ये वाला ज़ीरो है। तो मैं क्या करती हूँ? आर वन से इसे एक्सपेंड करती हूँ। तो ये यहाँ पे क्या हो जाएगा? वन और यहाँ पे आ जाएगा मेरा वन माइनस एक्स क्यूब आ जाएगा और यहाँ पे आ जाएगा एक्स माइनस एक्स की पावर फोर और यहाँ ज़ीरो और यहाँ पे वन माइनस एक्स क्यूब आ जाएगा। तो अब मैं इसे क्या लिख सकती हूँ? वन इंटू ये हो जाएगा वन माइनस एक्स क्यूब का whole square minus zero into x minus one minus x cube तो ये तो मेरा ज़ीरो हो जाएगा। और ये मेरे पास क्या हो जाएगा? One into one minus x cube का होल स्क्वायर तो ये मेरे पास इस किसके इक्वल आ जाएगा? ये मेरे पास हो जाएगा वन माइनस एक्स क्यूब का होल स्क्वायर तो इसकी वैल्यू मेरे पास क्या आ गई? इसकी वैल्यू मेरे पास वन माइनस एक्स क्यूब के होल स्क्वायर के बराबर आ गई। और हमें क्वेश्चन में क्या प्रूव करना था इसे? इसे हमें प्रूव करना था वन माइनस एक्स क्यूब के होल स्क्वायर के तो वो हमारा प्रूफ हो गया।